Guys, welcome to ias point, this is Aditi Pandey. तो आज हम अपना क्वेश्चन आंसर सेशन कंटिन्यू करने वाले हैं। चलिए पढ़ते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के विकास की अवस्थाओं का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो ये जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है ना, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में ही होती है, जो कि उत्तरी गोलार्ध के शीत ऋतु में आते हैं, परंतु दक्षिणी गोलार्ध में जो जल है उसका भाग अधिक होने के कारण ये सारे साल चलते हैं। इसे हम जे बर्जकनीस के ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत के आधार पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस सिद्धांत के आधार पर देखा जाए तो उसकी कुल चार या पांच अवस्थाएं होती हैं। कुल पांच अवस्थाएं होती हैं। पांचवीं अवस्था में समाप्त हो जाता है, तो पांच अवस्थाएं कुल होती हैं। अवस्था क में हम जानेंगे कि इसके अंतर्गत क्या होता है। विभिन्न तापमान तथा आर्द्रता वाली वायु राशियों के जो पवन है वो विभिन्न दिशाओं से आकर मिलते हैं, यानी कि विपरीत दिशाओं से, तथा ये एक दूसरे के समांतर चलते हैं और इनके बीच जो वाताग्र है वो स्थित रहता है। दूसरी अवस्था में क्या है, ये बाल्यावस्था होती है। उसमें उच्च वायु राशि वाताग्र को ढकेल कर शीतल वायु राशि में प्रविष्ट होने का प्रयास करती है और शीतल वायु राशि जो है वो भारी होने के कारण नीचे आने लगती है। इससे जो वाताग्र है वो तरंग के रूप में बनता है तथा उष्ण एवं शीतल वाताग्रों में बट जाता है। तो ये डायग्राम भी मैंने बनाया है, अगर आप चाहें तो इससे बना के एक्सप्लेन भी कर सकते हैं आप एग्जाम में, जो कि बहुत अच्छा रहेगा। इसके अंतर्गत देखिए क्या है, पहली अवस्था मैंने क्या बताई थी, गर्म और ठंडी वायु राशियाँ। ये ठंडी है और ये गर्म वायु राशियाँ एक दूसरे के समांतर, इसकी दिशा अलग है, इसकी दिशा अलग है, जा रही हैं तथा बीच में वाताग्र क्या है, स्थायी है। ये दूसरी अवस्था में क्या हो रहा है, गर्म तथा ठंडी एक दूसरे के क्षेत्र में ना बलपूर्वक घुसने का प्रयास कर रही है। ठंडी वायु उस क्षेत्र में आ रही है, गर्म वायु उस क्षेत्र में जाने का प्रयास कर रही है तथा जो वाताग्र है वो लहरनुमा हो गया है। इसमें क्या होता है, गर्म वायु राशि जो है वो ऊपर उठने का प्रयास कर रही है और शीत वायु राशि नीचे जाने का प्रयास कर रही है, जिसके कारण जो चक्रवात है वो चक्राकार रूप को धारण कर रहा है। ठीक है, आप इसे एक दूसरा डायग्राम है उससे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। अवस्था ग क्या होती है, इसमें जो चक्रवात है उसकी प्रौढ़ावस्था प्रारंभ होती है तथा शीतल वायु धीरे धीरे नीचे उतरकर गर्म वायु को ऊपर ढकेलती है, जिससे जो खंड का आकार है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा हो जाता है। अवस्था घ क्या है, इसमें प्रौढ़ावस्था पूर्ण रूप से विकसित हो जाती है, जिससे शीतल वायु उष्ण ऊपर की ओर होता है और शीतल वायु नीचे की ओर आ जाती है। केंद्र जो है वो स्थापित हो जाता है और शीतल वायु तेजी से केंद्र की ओर बढ़ने लगती है। अवस्था लास्ट क्या है, यह चक्रवात के समाप्त होने की पहली अवस्था है। शीतल वायु उष्ण वायु को तब तक ढकेलती है जब तक कि उसका भूपृष्ठ से संपर्क टूट नहीं जाता। और लास्ट अवस्था है हमारी, इसमें जो चक्रवात है पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पवनों की दिशा व वेग को प्रभावित करने वाले कारक क्या है प्रमुख? तो देखिए, तापमान व वायुमंडलीय दाब की भिन्नता के कारण वायु जो है वो गतिमान होती है। इस क्षैतिज गतिमान वायु को हम क्या कहते हैं? पवन कहते हैं। इसे आप याद कीजिएगा, तापमान व वायुमंडलीय दाब की भिन्नता के कारण वायु गतिमान होती है, जिसे हम पवन कहते हैं। ये पवनें तीन संयुक्त प्रभावों का परिणाम होती हैं। पहला कौन सा प्रभाव है? दाब प्रवणता यानी कि प्रेशर ग्रेडियंट। वायुमंडलीय दाब जैसे जैसे कम होता है तथा दूरी पर परिवर्तित होता है तो पवनें जो हैं वो तीव्र गति से चलती हैं। दूसरा है घर्षण बल यानी कि फ्रिक्शनल फोर्सेस। धरातल के एक से तीन किलोमीटर की ऊंचाई तक घर्षण बल पवनों के वेग को प्रभावित करता है। लास्ट है आपका कोरियोलिस बल। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तथा उत्तरी गोलार्ध में जो पवनें हैं वो मूल दिशा से दाईं ओर, दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर विक्षेपित हो जाती हैं। यह विक्षेपित विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर बढ़ता है। कोरियोलिस बल का विवरण किसने प्रस्तुत किया था? फ्रांसीसी वैज्ञानिक डी कोरियोलिस ने अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, घोड़े का अक्षांश किसे कहते हैं? तो देखिए, घोड़े का अक्षांश किसे कहते हैं? मध्य अक्षांशों को जो 60 से पैंसठ उत्तर अक्षांशों के बीच होते हैं, इन्हें घोड़े का अक्षांश भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भूविक्षेपी पवन यानी कि जियोस्ट्रॉपिक विंड किसे कहते हैं? जब समदाब रेखाएं सीधी हों और घर्षण का प्रभाव न हो तो जो दाब प्रवणता है ये कोरियोलिस प्रभाव से संतुलित हो जाती है और फलस्वरूप जो पवनें हैं वो समदाब रेखाओं में समांतर बहने लगती हैं, जिन्हें भू विक्षेपी पवनें कहते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है? स्थानीय पवनें और स्थान। लू कहाँ चलती है मोस्टली बताइए? इंडिया में, आपने यहीं पे सुना होगा। फोहन क्या होता है? फोहन कहाँ चलती है? आल्प्स, ठीक है। तीसरा है आपका चिनूक। तो चिनूक जो है वो आपको यूएसए में देखने को मिलेगा और मिस्ट्रल, मिस्ट्रल आपको को मिलेगा। नेक्स्ट है आपका, ऊंचाई के साथ जलवाष्प की जो मात्रा है क्यों तेजी से कम होने लगती है? तो ये जानते हैं, जल वाष्प वायुमंडल में विभिन्न मात्रा में पाई जाती है। यह स्थान और समय के अनुसार बदलती रहती है। ऊंचाई के साथ तापमान कम हो जाता है, जिससे जो जलवाष्प की मात्रा है वो भी कम हो जाती है। नेक्स्ट है आपका, एल नीनो क्या है, दक्षिणी दोलन से इसका क्या संबंध है तथा विश्व की जलवायु पर इसका क्या प्रभाव है। तो ये जानते हैं कि एल नीनो क्या है, ये मैंने आपको ऐसे बताया है, फिर भी आइए एक बार फिर से जान लेते हैं। जो पेरू की ठंडी धाराओं का स्थान लेने वाली जो धाराएं होती हैं उन्हें एल नीनो कहते हैं। मतलब कि प्रशांत महासागर की जो गर्म जल धाराएं हैं ना, ये अमेरिका के तट की ओर प्रभावित होती हैं। यानी कि चलिए जानते हैं, प्रशांत महासागर की जो जलधाराएं हैं ये अमेरिका के तट की ओर प्रवाहित होती हैं और पेरू की ठंडी धाराओं का स्थान ले लेती हैं।
पेरू के तट पर इन गर्म धाराओं की उपस्थिति को एल नीनो कहते हैं। ये घटना मध्य प्रशांत महासागर और ऑस्ट्रेलिया के वायुदाब परिवर्तन से गहरा संबंध है तथा वायुदाब में यह परिवर्तन दक्षिणी दोलन कहलाता है। दक्षिणी दोलन तथा एल नीनो की घटना को ई एन एस ओ यानी ई एन एस ओ के नाम से जाना जाता है। जिन वर्षों ने ई एन एस ओ शक्तिशाली होता है, विश्व में वृहत मौसम संबंधी भिन्नताएं देखी जाती हैं। जैसे दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी शुष्क तट पर भारी वर्षा होती है, ऑस्ट्रेलिया व कभी-कभी भारत अकालग्रस्त होते हैं तथा चीन में बाढ़ आती है। तो ये सारी प्रक्रिया किस वर्ष होती हैं? जब ई एन एस ओ जो है वो शक्तिशाली होता है। वायु राशियाँ कितने प्रकार की होती हैं, इनके उद्गम क्षेत्रों का वर्णन कीजिए। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आइए हम जानते हैं। पहला है उष्णकटिबंधीय महासागरीय वायु राशि, जिसका उद्गम क्षेत्र महासागर होता है। दूसरा है उष्णकटिबंधीय महाद्वीपीय, इसका महाद्वीप। फिर ध्रुवीय महासागर, ध्रुवीय महासागर, ध्रुवीय महाद्वीपीय वायु राशियाँ, इनका ध्रुवीय महाद्वीप होता है। महाद्वीपीय आर्कटिक वायु राशियाँ, तो इसका आर्कटिक महाद्वीप होता है। तो अब आपका जो चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेशन है वो यहीं पे स्टॉप होता है। अगर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता हो जो नहीं बताया गया है तो आप उसे पूछ सकते हैं। And thank you so much for watching. ऐसे ही आप अच्छे से पढ़ते रहिए, आप इसे चाहें तो नोट भी कर सकते हैं और बहुत अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि जो ट्वेल्थ की ज्योग्राफी है ना, ट्वेल्थ और इलेवेंथ की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसे हमें बहुत ही अच्छे से फोकस के साथ पढ़ना है, क्योंकि अगर हमने इसे पढ़ लिया ना तो फिर स्टैंडर्ड बुक हमें अच्छे से समझ में आने लगेंगी। तो चलिए अब आपका क्लास यहीं पर स्टॉप होता है। अगर आपने मेरी वीडियो को अच्छा लगा, आपको आपने देखा उसे पूरा, तो आप उसे लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।